मेरे पास कुछ फ़ोटोज़ आई हैं। अब जाहिर सी बात है, आ, मुद्दा खुलता है तो सारी परतें निकल के बाहर आती हैं धीरे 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 करके। तो एक न्यूज़ आपने अभी हाल ही में सुनी होगी आजकल में कि Khalid Saifi नाम का फैसिलिटेटर, जिसने umar Khalid और tahir Hussain की मीटिंग करवाई, कहा जाता है कि दिल्ली दंगों में इन लोगों का जो हाथ था उससे लिंक किया जा रहा है। अब मैं दिखाना चाहता हूँ कि ये किसके किसके और संपर्क में हैं, और देखते ही आप लोग समझ जाएंगे कि क्यों इस पूरा ग्रुप एक ही सुर में बोलता है जब कुछ मुद्दा ऐसा आता है, जब उनके ऊपर आँच आते है, किसी एक के ऊपर आएगी तो सब एक ही सुर में बोलेंगे। आप देखिए एक एक करके, रवीश कुमार साहब, कन्हैया कुमार, आरफा खानम, अभिसार शर्मा, राजदीप सरदेसाई, केजरीवाल साहब भी हैं भाई, बहुत खुशी से मिल रहे हैं। मैं ये सोच रहा हूँ कि केजरीवाल साहब ने खुद क्यों नहीं, उन्होंने कहा था ना कि जब अगर हमसे जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति, हमारी पार्टी से जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति अगर पकड़ा जाएगा तो मैं खुद उसकी सज़ा डबल की मांग करूँगा और स्ट्रिक्ट करवा दूंगा। खैर ये इनकी पार्टी का नहीं था शायद, लेकिन शायद संबंध थे थोड़े बहुत। मैं डायरेक्ट एलिगेशन नहीं लगा रहा हूँ, सवाल है मेरा। आप ऐसे मिलते हैं इसका मतलब आप जानते हैं, और अगर आदमी इस तरीके से इस घटना में संलिप्त पाया जाता है, अरेस्ट हो जाता है, अब कल को अगर दोषी निकल गया तो आप पे भी डाउट आता है कि आप भी दिल्ली दंगों में आप सॉफ्ट थे। और ये जो जितने पत्रकार हैं, जितने ये जो सो कॉल्ड एक्टिविस्ट बनते हैं अपने आप को, तो इनका भी समर्थन प्राप्त हुआ कहीं ना कहीं माहौल को क्रिएट करने में, आग में घी डालने में इनका भी कहीं ना कहीं हाथ पाया जाएगा। अब मेरा काम था जनता को ये सब चीज़ें दिखाना जो मेरे हाथ में लगी। आप डिसाइड करिए कि ये किस ओर संकेत देता है और कमेंट में बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।